हेलो एवरीवन, हम पर हम देख रहे थे ह्यूमन ब्रेन। ह्यूमन ब्रेन के दो पार्ट्स को मैंने कवर कर दिया है, दैट इज़ फोर ब्रेन और मिड ब्रेन। उन दोनों के फंक्शंस भी हम देख चुके हैं। आज हम देखने वाले हैं हिंड ब्रेन, और इस हिंड ब्रेन के बाद में जो ब्रेन वाला कॉन्सेप्ट है वो कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हम एंडोक्राइन सिस्टम देखेंगे। तो आइए देखते हैं कि हिंड ब्रेन के कौन कौन से पार्ट है और उनके फंक्शन क्या है। अब देखते हैं हिंड ब्रेन। हिंड ब्रेन में कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट्स है, उसको देख लेते हैं। एक है Pons, दूसरा है Medulla, नेक्स्ट है रेटिकुलर फॉर्मेशन और है सेरिबेलम। जैसे हमने फोर ब्रेन में देखा था सेरिब्रम, वैसे ही उसमें इसमें होता है सेरिबेलम। अब देख लेते हैं Pons. Pons क्या होता है, तो ये प्राइमरी रोल जो पॉन हो उस उसका ये प्राइमरी रोल होता है कि एक ब्रिज की तरह काम करता है अलग अलग पार्ट्स जो है नर्वस सिस्टम है उसमें थ्रू उसके थ्रू। तो इसमें होता है, इसमें इंक्लूडेड होता है सेरिब्रेलम एंड सेरिब्रम। सेरिब्रम होता है फोर ब्रेन में और सेरिबेलम होता है हमारा hind brain में। अब जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है वो देख लेते हैं, वो है Medulla. Medulla को ही हम कहते हैं Medulla ऑब्लोंगेटा। इसका काम होता है कि ये इनवॉलेंट्री लाइफ सस्टेनिंग फंक्शन जैसे कि ब्रीदिंग, स्वेलोइंग, हार्ट रेट, ये सबको कंट्रोल करता है। आप जानते हैं जैसे कि अगर आप सो भी रहे होते हैं तब भी आपके जो साँसें हैं वो चलते रहती है, आपका हार्ट है वो बीट करते ही रहता है। इसी को जो अनुवांशिक कहते हैं, अनुवांशिक जो भी क्रियाएँ हैं उनको सस्टेन करने का काम होता है Medulla. और Medulla कहाँ होता है तो hind brain में। तो इसलिए ये लाइफ सस्टेनिंग जो इनवॉलेंट्री लाइफ सस्टेनिंग फंक्शन है उसको परफॉर्म करने का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। ये Brain stem का एक पार्ट होता है। Brain stem मैं अभी आपको समझाऊंगी। Brain stem का एक पार्ट होता है जो हेल्प करता है ट्रांसफ़र करने में न्यूरल इन्फॉर्मेशन। एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक इन्फॉर्मेशन जाएगी और ब्रेन से और स्पाइनल कॉर्ड से इंफॉर्मेशन के ट्रांसमिशन में ये हेल्प करता है। ये स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन के जंक्शन के बीच में लोकेटेड होता है। अब देख लेते हैं Brain stem. Brain stem कहाँ होगा तो हमने कल देखा था लिम्बिक सिस्टम। हमने कल देखा था लिम्बिक सिस्टम और उस लिम्बिक सिस्टम में क्या क्या था तो हाइपोथैलेमस, थैलेमस और वेरियस पार्ट जो कि हमने देखे थे मिड ब्रेन में। और उसी लिम्बिक सिस्टम का एक पार्ट जो होता है वो होता है ब्रेन का स्टेम। ये ब्रेन का स्टेम लिम्बिक सिस्टम के नीचे होता है और रिस्पॉन्सिबल होता है वाइटल लाइफ फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए, जैसे कि breathing, heart beat, blood pressure, ये सब का मैनेज करने का काम किसका होता है तो Brain stem का। और Brain stem जो है मिड ब्रेन, Pons और Medulla का मिलकर के बनता है, जिसमें Pons और Medulla हमने देख लिया। मिड ब्रेन का मैंने अभी आपको बता दिया कॉन्सेप्ट, और मेन जो Brain stem है इसी के पार्ट्स होते हैं मिड ब्रेन, Pons और Medulla.